गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल है प्यारे बच्चों। मेरा नाम है Sanjay Bhandari, स्वागत करता हूं आप अपने YouTube channel ChemistryPage में। और हम लोग इस YouTube channel पर एक जेईई और नीट के लिए Crash Course चला रहे हैं, जिसमें हम केमिस्ट्री सब्जेक्ट की पूरी तैयारी करवाएंगे। तो बहुत सारी चीजें आपको इस Crash Course में मिल जाएगी। नमस्कार, गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल है प्यारे बच्चों। मेरा नाम है Sanjay Bhandari और मैं स्वागत करता हूं अपने YouTube channel ChemistryPage में। इस YouTube channel पर हम लोग एक Crash Course JEE और नीट 2021 चला रहे हैं, जिसमें हम लोग केमिस्ट्री सब्जेक्ट की पूरी तैयारी कराएंगे। कई सारी चीजें इस Crash Course में आपको देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले आप इस हफ्ते का शेड्यूल नोट कर लीजिए। आज है मंडे 11 तारीख, तो हम लोग सॉल्यूशन Full Chapter Revision करने वाले हैं। उसके दो दिन बाद यानी 13 तारीख को इसी चैप्टर का नीट प्रीवियस ईयर सॉल्यूशन आपको मिलेगा। सैटरडे को इसका एक Online Test होगा और संडे तक जितने भी डाउट मेरे पास आएंगे मैं उसको लाइव क्लास में सॉल्व कराऊंगा। तो एक चैप्टर की पूरी तैयारी इस प्लेटफॉर्म पे। तो बच्चों आज हमारे पास है class twelfth solution full chapter revision. NCERT के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हम इसमें कवर करेंगे। तो अगर आपने एक बार NCERT पढ़ी होगी तो अच्छा है, नहीं भी पढ़ी होगी तो ये लेक्चर देखने के बाद आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बशर्ते लेक्चर आपने अच्छी तरह से देखा हो। तो शुरू करें। तो बच्चों शुरू करते हैं चैप्टर सॉल्यूशन। देखिए सॉल्यूशन दो चीजों से मिलकर बनता है, solvent and solute to get solution. जो सॉल्वेंट होता है वो ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होता है और ये सॉल्यूशन की फिजिकल स्टेट को भी डिटरमाइन करता है। जो कम अमाउंट में प्रेजेंट होता है उसको हम सॉल्यूट बोलते हैं। तो बच्चों सॉल्यूशन एक तरह का होमोजेनियस मिक्सचर होता है, इसमें आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि सॉल्वेंट कौन सा है और सॉल्यूट कौन सा है। सॉल्यूशन की कंपोजिशन एक जैसी रहती है throughout the mixture. Clear? अब बात करते हैं सॉल्यूशन कितने टाइप के होते हैं। तो जनरली हमारे पास तीन टाइप के सॉल्यूशन है, gaseous solution, liquid solution and solid solution. तो अगर मैं सॉल्यूट और सॉल्वेंट को अलग-अलग लेता हूं तो नौ टाइप के सॉल्यूशन हमारे पास निकल के आते हैं। तो पहले गैसेस सॉल्यूशन की बात करते हैं। तो गैस इन गैस, तो बच्चों जो हमारे पास एयर है वो भी एक तरह का गैस इन गैस का सॉल्यूशन है, है ना? तो mixture of oxygen and nitrogen is a type of gaseous solution. अगर लिक्विड सॉल्यूट हो और सॉल्वेंट गैस हो तो एग्जांपल होगा क्लोरोफॉर्म इन नाइट्रोजन गैस। यहां पे देखिए सबसे पहले हमने सॉल्वेंट को गैस रखा है और सॉल्यूट को हम चेंज करते जा रहे हैं। तीसरा solid in gas, camphor in nitrogen.
लिक्विड सॉल्यूशन की बात करें, गैस इन लिक्विड, तो जो हमारी ऑक्सीजन वाटर में डिसॉल्व होती है वो इसका अच्छा एग्जांपल है। लिक्विड इन लिक्विड बहुत सारे एग्जांपल हमारे पास, इथेनॉल को वाटर में डिसॉल्व कर दो। सॉलिड इन लिक्विड, ग्लूकोज को NaCl को वाटर में डिसॉल्व कर दो तो आपका लिक्विड सॉल्यूशन मिल जाएगा। उसके बाद सॉलिड सॉल्यूशन की बात करें तो gas in solid, hydrogen in palladium, liquid in solid, amalgam of mercury with sodium, और लास्ट है सॉलिड इन सॉलिड, तो एलॉयज जो हमारे होते हैं वो इस तरह के सॉल्यूशन बनाते हैं। तो क्लियर हो गया। तो कई बार बच्चों इस टाइप से क्वेश्चन पूछा भी जाता है और खासकर इसके एग्जाम्पल, तो एग्जाम्पल आपको याद रखने जरूरी है। तो चले नेक्स्ट हमारे पास है expressing the concentration of solution. जब आप किसी सॉल्यूट को किसी सॉल्वेंट में मिलाते हो तो कुछ ना कुछ वॉल्यूम और कुछ ना कुछ अमाउंट वहां पर मिक्स होती है, तो कितनी कंसंट्रेशन उस सॉल्यूशन की बनेगी उसको एक्सप्रेशन करने के लिए कुछ फॉर्मूले दिए गए हैं और कई बार इससे कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन आते हैं तो वहां पर आपको इन फॉर्मूलों की जरूरत पड़ेगी। तो हम बात करते हैं expressing the concentration of solution. तो कुछ फॉर्मूले मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले हमारे पास है मास परसेंटेज। तो मास परसेंटेज को हम W बाई W से भी डिनोट करते हैं। तो अगर किसी एक कंपोनेंट का आप परसेंटेज निकालना चाहो तो कैसे निकालेंगे? उस कंपोनेंट को आप ऊपर रखो W2 by total mass of solution, mass of individual component by total mass of solution into hundred. इसी तरह W1 का भी आप निकाल सकते हो। क्लियर हो गया। अब ये तीन फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है, molarity, molality and mole fraction. इसी से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर मैं मोलैरिटी की बात करूं तो मोलैरिटी को इस तरह भी लिख सकते हैं। अब ये कैसे आया मैं आपको बताता हूं। तो मोलैरिटी का मतलब होता है number of moles of solute by volume of solution in litre, है ना। अब देखिए बच्चों, जो हमारे पास नंबर ऑफ मोल है उसको हम W2 by M2 में भी डिनोट कर सकते हैं। W2 मतलब उस सॉल्यूट का ग्राम में वेट कितना है और M2 मतलब उस सॉल्यूट का मॉलिक्यूलर वेट कितना है। ये तो नंबर ऑफ मोल हुआ। और नीचे हमने लिखा सॉल्यूशन की अमाउंट ml में, तो ऊपर हमने क्या किया, 1000 कर दिया। तो इस तरह से हम इस फॉर्मूले को भी लिख सकते हैं। अब अगर मैं मोलैलिटी की बात करूं तो यहां पर हम सॉल्वेंट का वेट केजी में लेंगे, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, number of moles of solute by weight of solvent in KG, ठीक है। और अगेन इस फॉर्मूले को हम ऐसे लिख सकते हैं, उस सॉल्यूट का ग्रामों में वेट कितना है और उस सॉल्यूट का मॉलिक्यूलर वेट कितना है।
तो thousand by weight of solvent हो जाएगा। क्लियर? मोल फ्रैक्शन की हम बात करें तो मोल फ्रैक्शन का मतलब होता है कि नंबर ऑफ मोल कितने हैं टोटल मोल में से। तो मोल फ्रैक्शन को हम x से डिनोट करते हैं। तो अगर मैं पहले वाले कंपोनेंट का मोल फ्रैक्शन देखना चाहूं x1 equal to number of mole of component one by total mole, और दूसरे कंपोनेंट का मोल फ्रैक्शन यानी x2 equal to number of mole of second component by total mole. Clear? तो इस तरह से हम मोल फ्रैक्शन काउंट कर सकते हैं। और बच्चों टोटल मोल फ्रैक्शन एक से ज्यादा नहीं होता। तो इन तीनों फॉर्मूला को आपको बहुत अच्छी तरह से जानना है और इसी से सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। अब कुछ और फॉर्मूले हमारे पास भी है, जैसे वॉल्यूम परसेंटेज। तो मास परसेंटेज जैसे हमने निकाला उसी तरह वॉल्यूम परसेंटेज भी निकाल सकते हैं, मास बाय वॉल्यूम परसेंटेज, ठीक है। उसके बाद मास फ्रैक्शन, जैसे हमने मोल फ्रैक्शन निकाला वैसे मास फ्रैक्शन निकाल सकते हैं। स्ट्रेंथ, ठीक है, कितना ग्राम सल्यूट कितने एमएल सॉल्वेंट में डिसॉल्व है, इस तरह कर सकते हैं। पार्ट पर मिलियन, ठीक है, तो एक मिलियन में कितने पार्ट है, तो मिलियन को हम टेन के पावर सिक्स से डिनोट करते हैं। तो चलिए बच्चों नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं सॉल्युबिलिटी। एक डायग्राम आपकी स्क्रीन के सामने है जहां पर सल्यूट उसका वेट दे रखा है और सॉल्वेंट इसका वॉल्यूम भी दे रखा है। तो सॉल्युबिलिटी के लिए आपको तीन चीजों को पढ़ना है। सबसे पहले पढ़ना है कि सॉल्युबिलिटी क्या होती है। तो सॉल्युबिलिटी का मतलब यह होता है बच्चों कि maximum amount of substance that can be dissolve in a known amount of solvent at specified temperature, it is called solubility. यानी फिक्स टेम्परेचर पर maximum amount of solute can be dissolve in a known amount of solvent, that is called solubility, है ना। क्लियर? अब देखिए सॉल्युबिलिटी के बेसिस पर दो टाइप के सॉल्यूशन होते हैं, एक अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन और दूसरा सैचुरेटेड सॉल्यूशन। अनसैचुरेटेड का मतलब आप सॉल्वेंट का वॉल्यूम फिक्स कर दो, टेम्परेचर फिक्स कर दो और उसके बाद सॉल्यूट को आप सॉल्वेंट में डिसॉल्व करते जाओ, जब तक वो डिसॉल्व होता रहेगा that means solution will be unsaturated. एक अमाउंट के बाद वो डिसॉल्व होना बंद हो जाएगा और नीचे बॉटम पर बैठना शुरू हो जाएगा, तो उस सॉल्यूशन को हम बोलेंगे सैचुरेटेड सॉल्यूशन। तो दोनों की डेफिनेशन मैंने यहां लिखी है। सैचुरेटेड सॉल्यूशन मतलब a solution in which no more solute can be dissolve at a given temperature is said to be saturated solution. उसके बाद आप और ज्यादा डिसॉल्व नहीं कर सकते उस पर्टिकुलर सॉल्यूट को। लेकिन अनसैचुरेटेड की बात जितना मर्जी आप डिसॉल्व कर लो, ठीक है, तो उसी को हम बोलेंगे अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। तो क्लियर हो गया। आगे बात करते हैं factor affecting solubility of solid in liquid. तो यहां पर देखिए बच्चों, नंबर वन है nature of solute and solvent. तो हम सब लोग जानते हैं कि पोलर सॉल्यूट हमेशा पोलर सॉल्वेंट में ही डिसॉल्व होते हैं और non polar solute non polar solvent में डिसॉल्व होते हैं। पोलर सॉल्वेंट हमारे पास कैसे हो गए, इथेनॉल एंड वाटर, और non polar solvent carbon tetrachloride, benzene, chloroform, इस तरह के। दूसरा, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। देखिए बच्चों, कई बार जब कोई सॉल्यूट किसी सॉल्वेंट में डिसॉल्व होता है तो एनर्जी रिलीज होती है और कई बार एनर्जी एब्जॉर्ब होता है। अगर प्रोसेस एंडोथर्मिक हो यानी एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है तो सॉल्युबिलिटी टेम्परेचर बढ़ाने से बढ़ेगी, लेकिन अगर एनर्जी रिलीज हो रही हो, प्रोसेस will be exothermic, तो सॉल्युबिलिटी टेम्परेचर बढ़ाने से घटेगी, है ना। और इसका मैं आपको एक अच्छा सा एग्जांपल बता देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। देखो, तो जिन सॉल्यूट की सॉल्युबिलिटी टेम्परेचर बढ़ाने से बढ़ती है उनके नाम है NaNO3, KCl, NaCl, KNO3 etcetera, है ना। इनकी सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी। अब देखिए बच्चों, कुछ ऐसे सब्सटेंस है जिनकी सॉल्युबिलिटी टेम्परेचर बढ़ाने से घटती है, तो वो देखो कौन से हमारे पास, लिथियम कार्बोनेट Li2CO3, दूसरा हमारे पास है सीरियम सल्फेट, सीरियम सल्फेट, तीसरा हमारे पास है सोडियम कार्बोनेट मोनोहाइड्रेट, यानी Na2CO3 और मोनो है तो एक H2O इस पर लगेगा। इसके अलावा और भी होते हैं। तीन ऐसे सॉल्यूट है जिनकी सॉल्युबिलिटी टेम्परेचर बढ़ाने से घटती है। क्लियर? अब देखिए यहां पर प्रेशर का कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल नहीं है। अब इंपॉर्टेंट दूसरा हमारे पास solubility of gases in liquid, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर प्रेशर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाएगा, टेम्परेचर का भी इंपॉर्टेंट रोल है। पहले बात करते हैं इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। देखिए बच्चों, जब कोई गैस किसी लिक्विड में डिसॉल्व होती है तो हीट इवॉल्व होती है, यानी गैस प्लस सॉल्वेंट, तो क्या बना यहां पर, सॉल्यूशन बना, हीट रिलीज हुई। तो जब बच्चों हीट रिलीज होगी तो that is called exothermic process, और ले चैटलियर प्रिंसिपल हमने पढ़ा है। अगर हीट रिलीज होती है तो सॉल्युबिलिटी डिक्रीज होगी, तो टेम्परेचर बढ़ाने से किसी भी गैस की सॉल्युबिलिटी उस लिक्विड में डिक्रीज होगी। और इसका बहुत अच्छा एग्जांपल है कि अगर मैं कोल्ड वाटर लूं तो वहां पर O2 की सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी as compare to hot water. Clear? दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है प्रेशर। तो हम सब लोग जानते हैं कि गैस का जो प्रेशर है अगर वो बढ़ा दिया जाए तो उसकी सॉल्युबिलिटी उस पर्टिकुलर लिक्विड में बढ़ेगी। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास जितने भी ये कार्बोनेटेड ड्रिंक है, सोडा वाटर है, उसमें CO2 pressurise form में लिक्विड में डिसॉल्व होती है। तो जैसे हम प्रेशर रिलीज करते हैं CO2 वापस रिलीज हो जाती है। तो प्रेशर बढ़ाने से उस पर्टिकुलर गैस की सॉल्युबिलिटी उस पर्टिकुलर लिक्विड में बढ़ेगी। और इसको बच्चों हम एक लॉ से भी जानेंगे, that is called Henry law. तो हेनरी लॉ ये बोलता है कि पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस जो उस पर्टिकुलर लिक्विड के ऊपर है is directly proportional to the mole fraction of gas. कितना नंबर ऑफ मोल डिसॉल्व हुआ है वो उसके पार्शियल प्रेशर पर डिपेंड करेगा। तो इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं, partial pressure of gas equal to K H into mole fraction of gas. यहां पर जो के एच है वो क्या है, एक हेनरी कांस्टेंट है। तो लॉ क्या बोलता है, the partial pressure of gas is directly proportional to the mole fraction of gas in solution. K H it is Henry law constant और ये हर किसी गैस के लिए डिफरेंट होता है एट पर्टिकुलर टेम्परेचर। अब देखो बच्चों, अगर के एच की वैल्यू बढ़ेगी, हायर द के एच, तो lower will be the solubility. ये ध्यान रखना आपको, के एच बढ़ाने से सॉल्युबिलिटी घटती है, जबकि प्रेशर बढ़ाने से सॉल्युबिलिटी बढ़ती है। क्लियर? चलो अब इसको एक ग्राफ से समझते हैं हम। ये एक ग्राफ है जिसमें इधर पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस है, इधर मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस है। तो देखो जैसे जैसे हम पार्शियल प्रेशर बढ़ाते जा रहे हैं तो मोल फ्रैक्शन भी बढ़ता जा रहा है। ठीक है, तो बोलने का मतलब यह है कि partial pressure directly proportional to the mole fraction of gas, और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, और जहां पर के एच क्या है, हेनरी कांस्टेंट। इतना ही रखना है आप ध्यान। क्लियर? तो बस एक चीज आपको ध्यान रखना है कि जो हेनरी कांस्टेंट है यानी जो के एच है वो सॉल्युबिलिटी के जस्ट अपोजिट होगा, है ना। अब बात करते हैं लिमिटेशन ऑफ हेनरी कांस्टेंट। तो ये जो लॉ है वो तभी एप्लीकेबल है जब वो गैस आइडियल बिहेवियर शो करेगी at high temperature and low pressure. दूसरी चीज, पर्टिकुलर गैस एसोसिएटेड हो न तो डिसोसिएटेड हो, न तो टूटे न तो जुड़े। तो बच्चों यहां पर मैं एक एग्जांपल आपको देना चाहूंगा, जैसे NH3 है, तो NH3 Henry law को फॉलो नहीं करती है। क्यों? क्योंकि जब हम NH3 को वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो NH3 NH4OH बनाती है, और जो आगे जाके ब्रेकडाउन हो जाता है NH4+ और OH- में। तो ऐसी गैस हमें नहीं चाहिए जो या तो डिसोसिएट हो या तो एसोसिएट हो, है ना। उसी तरह दूसरा हमारे पास एग्जांपल है HCl का, यहीं पे लिखता था तो मैं HCl। तो जब आप HCl को वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो वो बच्चों क्या करता है, एक्वस सॉल्यूशन बनाता है HCl का, इस तरह से, और बाद में ये किसमें टूट जाता है, H plus और OH माइनस आयन में, है ना। तो ये डिसोसिएट हो रहा है, यहां पर ये एसोसिएट हो रहा है। तो ऐसे गैस हमें नहीं चाहिए, वो फॉलो नहीं करता, याद रहेगा। तीसरा हमारे पास लिमिटेशंस है, ऐसी गैस जो कोई और प्रोडक्ट बनाती है, केमिकल रिएक्शन करती है, तो वो हेनरी लॉ को एप्लीकेबल नहीं करती। तो कुल मिला के तीन चीजें निकल के आती है, एक तो आइडियल बिहेवियर शो करे, न तो डिसोसिएट हो न तो एसोसिएट हो, और do not form any product by the chemical reaction. Clear?
अब बात करते हैं राउल्ट्स लॉ। इस पर भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं ना, तो मैं आपको एक चीज बताता हूं। मान लीजिए हमारे पास एक बीकर है और बीकर के अंदर दो लिक्विड है, liquid A and liquid B, दोनों ही लिक्विड वोलेटाइल है। क्या है? वोलेटाइल है, यानी कम टेम्परेचर पर इवेपोरेट हो जाते हैं, ठीक। और जब दोनों इवेपोरेट होंगे तो ऊपर उनकी वेपर आएंगी इस तरह से, क्लियर। तो ये कुछ वेपर फॉर्म में है, कुछ लिक्विड फॉर्म में है। तो वेपर में आने से इनका vapour pressure P A and P B होगा, है ना। तो ऊपर ये वेपर प्रेशर है और नीचे ये क्या है, मोल फ्रैक्शन में यानी लिक्विड फॉर्म में है, क्लियर। तो राउल्ट लॉ ये बोलता है कि ये जो मोल फ्रैक्शन है, कितनी अमाउंट वो सॉल्यूशन में है और कितनी अमाउंट वो वेपर फेज में, उन दोनों के बीच रिलेशनशिप सेटअप किया। तो Raoult law state that the in the volatile liquid the partial pressure of each component A and B, कुछ भी हो सकता है, is directly proportional to the mole fraction of solute present in the solution. तो जो हमारे पास पार्शियल प्रेशर है किसी एक पर्टिकुलर कंपोनेंट का, वो किसके बराबर होगा? उसके मोल फ्रैक्शन के बराबर होगा। उसी तरह पीबी के लिए भी ऐसा होगा, ठीक है, एक्स बी। समझ में बात आ रही? तो partial pressure is directly proportional to the mole fraction of particular component in that solution. समझ में आ रहा है? अब इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं, देखो P A equal to X A into P A naught. जो पी ए है वो उस पर्टिकुलर कंपोनेंट का पार्शियल प्रेशर है। अगर मैंने ए लिया तो ए का पार्शियल प्रेशर है ऊपर, ठीक है। और जो पी ए नॉट है, ये नॉट लगाया, ये उस पर्टिकुलर कंपोनेंट का प्योर फॉर्म में प्रेशर है। जब वो प्योर लिक्विड होता है तब उसका प्रेशर है। और एक्स ए क्या है? Mole fraction of particular component. तो पी ए के लिए हम ऐसा लिखेंगे, पी बी के लिए भी सेम हो जाएगा, है ना। कितने भी कंपोनेंट हो सकते हैं। तो हमने हमें दो कंपोनेंट की बात की, क्लियर। अब देखो डाल्टन्स लॉ क्या बोलता है कि जब टोटल प्रेशर की हम बात करते हैं तो दोनों पार्शियल प्रेशर आपस में कंबाइंड हो जाते हैं, P1 and P2। तो P1 क्या है? पार्शियल प्रेशर ऑफ कंपोनेंट 1, और P2 क्या है? Partial pressure of component 2। तो पार्शियल प्रेशर को हम ऐसा लिख सकते हैं और P2 के लिए 2 के लिए हम ऐसा लिख सकते हैं, दोनों को जोड़ दो, ठीक है। तो इक्वेशन को थोड़ा थोड़ा सेटअप करने के बाद हमारे पास इस तरह का एक इक्वेशन निकल के आती है, है ना। ये पीटी हो गया। तो टोटल प्रेशर जो है pure pressure of component 1 plus pure pressure of component 2 minus pure pressure of component 1 mole fraction of component 2। तो ये बच्चों एक बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, जहां पर मोल फ्रैक्शन दिया हो तो मैं पार्शियल प्रेशर निकाल सकता हूं, है ना। तो कई सारी चीजें इससे निकल के आती हैं, तो ये इक्वेशन आपको याद रखनी है। क्लियर? अगर वेपर फेज में आपको मोल फ्रैक्शन निकालने हो तो कैसे निकालोगे? इससे निकालोगे। P1 equal to Y one by P total. तो यहां पर बच्चों Y1 क्या हो जाएगा? P1 by PT। तो इससे आप, इस इक्वेशन से आप वेपर फेज में उस पर्टिकुलर कंपोनेंट का मोल फ्रैक्शन निकाल सकते हो, और बाकी ये भी सेम टू सेम है। क्लियर? तो वेपर फेज में आपने मोल फ्रैक्शन निकाल दिया और लिक्विड के अंदर भी मोल फ्रैक्शन निकाल दिया, तो राउल्ट लॉ आपको इसमें हेल्प करेगा। तो चलिए बच्चों नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं graphical representation of Raoult law. ये एक डायग्राम आपके सामने है, तो आप इस पॉइंट को ले लीजिए। देखो मान लीजिए ये पॉइंट और ये लाइन है, तो इस पॉइंट पर दो कंपोनेंट है, कंपोनेंट वन एंड कंपोनेंट टू, और जिनके मोल फ्रैक्शन की वैल्यू यहां पर दे रखी है। कंपोनेंट वन का मोल फ्रैक्शन जीरो है, कंपोनेंट टू का मोल फ्रैक्शन वन है। इसका मतलब इस लिक्विड के अंदर इस समय केवल कंपोनेंट टू है, तो उसका जो भी प्रेशर होगा वो इतनी वैल्यू क्रिएट करेगा, यानी समथिंग वैल्यू कुछ भी है तो वो प्योर होगा, है ना, क्योंकि कंपोनेंट वन तो है नहीं। अब मान लीजिए कि दूसरी तरफ हमने देखा कि कंपोनेंट वन इस समय हंड्रेड परसेंट है, कंपोनेंट टू जीरो परसेंट है, तो ये भी एक तरह का प्योर लिक्विड है, उसका प्रेशर प्योर प्रेशर ये रहा। तो जब आप यहां से यहां जाओगे या तो यहां से यहां जाओगे तो आप देखोगे अगर मैं लेफ्ट से राइट की तरफ जाता हूं टू का मोल फ्रैक्शन बढ़ रहा है, और जब हम राइट से लेफ्ट की तरफ आते हैं तो वन का मोल फ्रैक्शन बढ़ रहा है। तो आपको इस तरह का ग्राफ मिलेगा। देखो जब आप राइट से लेफ्ट की तरफ आते हैं तो धीरे धीरे जो है एक्स वन का मोल फ्रैक्शन बढ़ रहा है, इसका मतलब कि एक्स वन का भी पार्शियल प्रेशर बढ़ रहा है। देखो बढ़ रहा है उसका पार्शियल प्रेशर, है ना। और जब हम लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हैं तो एक्स टू का मोल फ्रैक्शन बढ़ रहा है, देखो वो जीरो से एक की तरफ जा रहा है तो धीरे धीरे इसका पार्शियल प्रेशर भी बढ़ रहा है, है ना। तो ये यही बोलता है कि जब मोल फ्रैक्शन बढ़ेगा तो पार्शियल प्रेशर भी बढ़ेगा, क्योंकि पार्शियल प्रेशर और मोल फ्रैक्शन एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। और जब आप इस दोनों प्योर प्रेशर को जोड़ोगे तो वो क्या प्रेशर दिखाएगा आपको, पी टोटल। तो कहीं पर भी आप देख लो उसे। तो बच्चों यही राउल्ट लॉ है कि partial pressure of any component is directly proportional to the mole fraction of that component. Clear? तो चलिए बच्चों नेक्स्ट हमारे पास है आइडियल सॉल्यूशन। राउल्ट लॉ को कुछ सॉल्यूशन फॉलो करते हैं, कुछ सॉल्यूशन फॉलो नहीं करते हैं। तो इसी आधार पर सॉल्यूशन दो पार्ट में डिवाइड किए गए हैं। कुछ सॉल्यूशन आइडियल सॉल्यूशन कहलाते हैं, कुछ सॉल्यूशन नॉन आइडियल सॉल्यूशन कहलाती हैं। तो आइए देखते हैं इनके बारे में। तो सबसे पहले हमारे पास है आइडियल सॉल्यूशन। आइडियल सॉल्यूशन वो सॉल्यूशन होते हैं जो राउल्ट लॉ को फॉलो करते हैं एट ऑल कंपोजिशन और कॉन्सेंट्रेशन। किसी भी कॉन्सेंट्रेशन में या किसी भी कंपोजिशन में उन कंपोनेंट को आप मिक्स कर दो तो सारी कंपोजिशन या सारी कॉन्सेंट्रेशन में वो राउल्ट लॉ को फॉलो करते हैं। ठीक, यहां पर बच्चों जो एंथैल्पी चेंज होता है वो जीरो होता है, न तो हीट इवॉल्व होती है न तो हीट एब्जॉर्ब होती है जब हम दो कंपोनेंट को आपस में मिक्स करते हैं, तो delta H mixing will be zero. इसी तरह वॉल्यूम में भी कोई चेंज नहीं होता है, यानी delta V mixing will be zero. जब आप दोनों सॉल्यूशन को मिलाओगे तो न तो वॉल्यूम इंक्रीज होगा न तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा। तो ये आइडियल सॉल्यूशन की खास बात है। एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछे भी जाते हैं। तो toluene and benzene, ethyl iodide and ethyl bromide, bromobenzene and chlorobenzene और लास्ट हमारे पास एन हेप्टेन एंड एन हेक्सिन। तो जब भी आप इन दोनों कंपोनेंट को आपस में मिक्स करोगे ना तो एंथैल्पी में चेंज आएगा ना तो वॉल्यूम में कोई चेंज आएगा, और ये किसी भी कंपोजिशन और कॉन्सेंट्रेशन में हो राउल्ट लॉ को फॉलो करते हैं। क्लियर? अब आगे हमारे पास है non ideal solution. Non ideal solution वो सॉल्यूशन होते हैं जो राउल्ट लॉ को फॉलो नहीं करते हैं, किसी भी कॉन्सेंट्रेशन पर वो राउल्ट लॉ को फॉलो नहीं करते हैं। क्लियर? दो टाइप के नॉन आइडियल सॉल्यूशन निकल के आते हैं। एक आइडियल सॉल्यूशन वो होते हैं जो पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं राउल्ट लॉ से, और दूसरे वो होते हैं जो नेगेटिव डेविएशन शो करते हैं राउल्ट लॉ से। पॉजिटिव डेविएशन और नेगेटिव डेविएशन का मतलब क्या हुआ? देखो ये जो डॉट लाइन आपको दिख रही है ये आइडियल बिहेवियर शो कर रही है, यानी आइडियल सॉल्यूशन के लिए। तो जब हम पॉजिटिव डेविएशन की बात करते हैं तो इनका वेपर प्रेशर इस आइडियल से थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है। वहीं पर अगर मैं इंडिविजुअल पार्शियल प्रेशर की बात करूं तो वो भी देखिए इंडिविजुअल कंपोनेंट से ज्यादा है। तो this is a type of positive deviation. इसका मतलब क्या है कि जो वेपर प्रेशर है वो आइडियल सॉल्यूशन से ज्यादा है, तो वेपर प्रेशर ज्यादा होने से बॉइलिंग पॉइंट कम होता है। क्लियर? इसी तरह अगर मैं नेगेटिव डेविएशन की बात करूं तो ये ग्राफ नीचे की तरफ बनेगा। देखिए ये हमारे पास आइडियल सॉल्यूशन का ग्राफ है, ये ऊपर ये डॉट वाला, लेकिन देखिए ये नीचे नेगेटिव डेविएशन शो कर रहा है। तो ये सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर हो गया और ये सॉल्वेंट और सॉल्यूट का वेपर प्रेशर हो गया। क्लियर? तो एक नेगेटिव डेविएशन, दूसरा पॉजिटिव डेविएशन। पॉजिटिव डेविएशन में बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, वेपर प्रेशर ज्यादा होता है। नेगेटिव डेविएशन में वेपर प्रेशर कम होता है और बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है। क्लियर हो गया?
अब इसको और डिटेल से समझते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशन से पूछे जाते हैं, तो इसको समझना आपको जरूरी है। तो एक तरफ मैंने लिखा आइडियल सॉल्यूशन, दूसरी तरफ लिखा non ideal solution. Again non ideal solution दो टाइप के हैं, जो कि पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं राउल्ट लॉ से, दूसरे नेगेटिव डेविएशन वाले। तो आइडियल सॉल्यूशन का डायग्राम हमने इस तरह से बनाया था कि वेपर प्रेशर मोल फ्रैक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जैसे जैसे मोल फ्रैक्शन कम या ज्यादा होगा, वेपर प्रेशर भी उसी अनुपात में कम या ज्यादा होगा। तो एक आइडियल बिहेवियर यहां पर आपको देखने को मिलेगा इस तरह से। अब देखिए बच्चों, अगर मैं पॉजिटिव डेविएशन की बात करूं तो यहां पर वेपर प्रेशर जो है कभी कम और कभी ज्यादा होगा, लेकिन आइडियल से हमेशा ज्यादा ही रहेगा। देख रहे हो ना आप इस तरह से, ये मैंने अभी आपको समझा दिया। इसी तरह अगर नेगेटिव डेविएशन की बात करें तो वेपर प्रेशर आइडियल सॉल्यूशन से कम ही रहने वाला है। तो एक में बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा, दूसरे में बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा। अब देखिए बच्चों, अगर मैं आइडियल सॉल्यूशन की बात करूं तो जो सॉल्वेंट और सॉल्यूट का इंटरेक्शन है या इनके बीच जो अट्रैक्शन फोर्स काम कर रहा है वो इक्वल होता है solute solute and solvent solvent के इंटरेक्शन के बराबर। क्लियर? अब अगर हम पॉजिटिव डेविएशन वाले नॉन आइडियल सॉल्यूशन की बात करें तो देखो यहां पर ए और बी इंटरेक्शन, इसका मतलब सल्यूट एंड सॉल्वेंट दोनों के बीच इंटरेक्शन कम होता है या अट्रैक्शन फोर्स कम होता है as compare to solute solute and solvent solvent interaction. तो बच्चों जब सॉल्वेंट और सल्यूट के बीच इंटरेक्शन कम हो जाएगा तो उसका बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा, तो उसका वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा। तो यही यहां पर शो हो रहा है। अगर मैं नेगेटिव डेविएशन वाले नॉन आइडियल सॉल्यूशन की बात करूं तो यहां पर देखिए ए और बी इंटरेक्शन यानी सल्यूट एंड सॉल्वेंट के बीच का इंटरेक्शन ज्यादा होता है as compare to solute solute and solvent solvent interaction. तो जब इंटरेक्शन ज्यादा होता है तो अट्रैक्शन फोर्स भी बढ़ेगा, तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है और वेपर प्रेशर कम हो जाता है। क्लियर? अगर मैं डेल्टा एच और डेल्टा वी की बात करूं तो जैसा मैंने आपको बोला था आइडियल सॉल्यूशन में ना तो एंथैल्पी में कोई चेंज होता है ना तो वॉल्यूम में कोई चेंज होता है, दोनों जीरो जीरो होते हैं। लेकिन अगर मैं पॉजिटिव डेविएशन वाले नॉन आइडियल सॉल्यूशन की बात करूं तो देखो बच्चों यहां पर जो एंथैल्पी चेंज है वो जीरो से ज्यादा है, यानी डेल्टा एच की वैल्यू पॉजिटिव है और डेल्टा एच की वैल्यू पॉजिटिव का मतलब हीट एब्जॉर्ब हो रही है। तो जब हम दोनों कंपोनेंट को आपस में मिक्स करते हैं तो हीट एब्जॉर्ब होती है, enthalpy change will be positive. उसी तरह वॉल्यूम भी पॉजिटिव होता है, यानी वॉल्यूम ज्यादा हो जाता है उन दोनों इंडिविजुअल कंपोनेंट के। अगर आपने 5 और 5 एमएल दोनों सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट मिलाए तो ये 10 ml नहीं होगा, ये 10.1 ml हो जाएगा, थोड़ा सा इसका वॉल्यूम बढ़ जाएगा। देखो अगर हम नेगेटिव डेविएशन वाले नॉन आइडियल सॉल्यूशन की बात करें तो देखो यहां पर डेल्टा एच मिक्सिंग यानी जो एंथैल्पी चेंज है वो नेगेटिव है, जीरो से कम है। जीरो से कम मतलब heat will be release, clear. और यहां पर डेल्टा वी मिक्सिंग यानी वॉल्यूम भी नेगेटिव है, यानी वॉल्यूम कम हो जाता है उन दोनों इंडिविजुअल कंपोनेंट के सम ऑफ वॉल्यूम के। समझ में बात आ रही है? अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज इनके एग्जाम्पल्स की। तो एग्जाम्पल से कई बार क्वेश्चन आते हैं, बहुत बार पूछे गए हैं। तो अगर आइडियल सॉल्यूशन की बात करूं तो अभी मैंने आपको बोल दिया था कि जो पांच एग्जाम्पल है वो पिछले वाली स्लाइड में आप देख लेना, यहां पर दो ही दिए हैं। अगर मैं नॉन आइडियल सॉल्यूशन की बात करूं तो पॉजिटिव डेविएशन वाले देखो कौन से एग्जाम्पल है, acetone ethanol, acetone CS2, water methanol, ethanol and cyclohexane. Acetone के साथ कार्बन डाइसल्फाइड, एसीटोन के साथ बेंजीन, कार्बन टेट्राक्लोराइड के साथ क्लोरोफॉर्म। तो ये किसके एग्जाम्पल है? पॉजिटिव डेविएशन वाले नॉन आइडियल सॉल्यूशन के। नेगेटिव वाले भी देख लो, acetone aniline, acetone chloroform, methanol and acetic acid, benzene and chloroform, water and HCl, water and nitric acid, ये तो कई बार पूछा जाता है, डाई इथाइल ईथर एंड क्लोरोफॉर्म। तो ये नेगेटिव डेविएशन वाले नॉन आइडियल सॉल्यूशन की बात हो। क्लियर हो गया? अब थोड़ा सा मैं एक क्विक आपको बता दूं आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशन में डिफरेंस। तो जैसे हमने बात की थी आइडियल सॉल्यूशन में जो सॉल्वेंट का इंटरेक्शन होता है और सॉल्यूट का इंटरेक्शन होता है किसके बराबर होता है? सॉल्यूशन के इंटरेक्शन के बराबर होता है। जबकि यहां पर इंटरेक्शन डिफरेंस होता है, सॉल्यूशन का इंटरेक्शन अलग होता है, solvent solvent and solute solute का इंटरेक्शन अलग होता है। यहां पर वॉल्यूम और एंथैल्पी में कोई भी चेंज नहीं होता है, जबकि यहां पर वॉल्यूम और एंथैल्पी कभी भी जीरो नहीं होंगी, या तो वो पॉजिटिव होगा या तो नेगेटिव होगा। और यहां पर आइडियल सॉल्यूशन राउल्ट लॉ को फॉलो करते हैं, जबकि non ideal solution Raoult law को फॉलो नहीं करते। तो पिछली स्लाइड में आपने सारे डिफरेंस देख लिए। अब बात करते हैं एजियोट्रॉप्स। इसको समझना काफी इंपॉर्टेंट है, इससे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सपोज मान लीजिए मेरे पास एक बीकर है और उस बीकर में मैं दो लिक्विड, एक लिक्विड ए और एक लिक्विड बी रखता हूं। अच्छा देखिए, इस लिक्विड की मैंने कंसंट्रेशन या कंपोजिशन रखा है पांच परसेंट और इसका मैंने रखा है 95 परसेंट। चलो मैं ए लिक्विड को वाटर नाम देता हूं और बी लिक्विड को मैं इथेनॉल नाम देता हूं, यानी इथेनॉल और वाटर का मैंने यहां पर मिक्सचर रखा है और उसका कंपोजिशन मैंने सेट कर लिया है 95 और 5%। ठीक है भाई, क्लियर।
अब देखिए बच्चों, जब मैं इन दोनों को बॉईल करूंगा, है ना, तो वाटर का बॉइलिंग पॉइंट अलग है, है ना, और इथेनॉल का बॉइलिंग पॉइंट अलग है। तो इस कंपोजिशन में, इस कंपोजिशन में दोनों लिक्विड एक कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट पर ही बॉइल होंगे, ये खास बात है। जबकि बॉइलिंग पॉइंट दोनों के अलग अलग है, लेकिन इस कंपोजिशन में दोनों का बॉइलिंग पॉइंट एक ही होगा और दोनों का वेपर प्रेशर भी एक ही होगा। तो इसी तरह के मिक्सचर को हम बोलते हैं एजियोट्रॉप्स। तो बच्चों एजियोट्रॉप्स का मतलब ये होता है कि दो लिक्विड जब एक डेफिनेट कंपोजिशन में एक दूसरे के साथ मिक्स किए जाते हैं तो दोनों लिक्विड एक सिंगल लिक्विड की तरह बिहेव करते हैं और दोनों का वेपर प्रेशर और बॉइलिंग पॉइंट एक ही होगा। तो जब हम उनको डिस्टिलेट करेंगे तो ऐसा लगता है कि दोनों एक ही लिक्विड है, जबकि दोनों अलग अलग है। क्लियर? तो बच्चों अब एजोट्रॉप्स की डेफिनेशन। तो azeotropes are mixture of liquid which boil at constant temperature. एक ही टेम्परेचर पर बॉइल होंगे, उनका बॉइलिंग पॉइंट एक ही होगा, जैसे मानो वो एक तरह के प्योर लिक्विड है। और सेम कंपोजिशन रखेंगे, चाहे आप उनको वेपर फेज में देखो चाहे लिक्विड फेज में देखो, उधर भी वो 95 5 का रेशियो रखेंगे और लिक्विड में भी वो 95 और 5 का रेशियो रखेंगे। तो इस तरह के मिक्सचर को हम क्या बोलेंगे, एजियोट्रॉपिक मिक्सचर या कांस्टेंट बॉइलिंग मिक्सचर। अब देखिए बच्चों, टाइप्स ऑफ एजियोट्रॉप्स कौन कौन से होते हैं। There are two type of azeotropics mixture. एक है मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप्स और दूसरा है maximum boiling azeotropes. Minimum boiling azeotrope की अगर हम बात करें तो मिनिमम बॉइलिंग मतलब बॉइलिंग पॉइंट कम है, तो बॉइलिंग पॉइंट कम है तो वेपर प्रेशर ज्यादा होगा। तो अगर राउल्ट लॉ के हिसाब से देखा जाए तो ये पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं फ्रॉम राउल्ट लॉ, तभी तो बॉइलिंग पॉइंट कम हुआ। ये आइडियल बिहेवियर हो रहा है, ये पॉजिटिव डेविएशन हो गया, तो वेपर प्रेशर बढ़ गया, बॉइलिंग पॉइंट कम हो गया। अगर मैक्सिमम बॉइलिंग एजोट्रॉप की बात करें तो बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है तो वेपर प्रेशर कम है, तो ये नेगेटिव डेविएशन शो करते हैं राउल्ट लॉ से। अगर ये आइडियल बिहेवियर है तो ये नीचे की तरफ आ जाएंगे। क्लियर? आप देखिए सेकंड पॉइंट देखिए, the mixture will have minimum boiling point which is less than boiling point of two component. तो इंडिविजुअल कंपोनेंट का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है और जो मिक्सचर आपने बनाया है उसका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है। अभी मैं एग्जांपल करके आपको बताता हूं। और यहां पर देखिए मिक्सचर का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा as compare to individual Component boiling point. Clear होगा? एग्जाम्पल समझने बहुत जरूरी है। मिनिमम बॉइलिंग एजोट्रॉप की बात करें तो इथेनॉल और वाटर 95 and 5%, chloroform and water 97 and 3%। वहीं अगर मैक्सिमम बॉइलिंग एजोट्रॉप की बात करें तो सल्फ्यूरिक एसिड 98.3% एंड बाकी वाटर। नाइट्रिक एसिड की बात करें तो 68 32 का मिक्सचर होता है। वहीं अगर हम परक्लोरिक एसिड की बात करें तो 71.6 और बाकी वाटर, और हाइड्रोफ्लोरिक एसिड 35.6 और बाकी वाटर। तो most of maximum boiling azeotrope और मिनिमम बॉइलिंग एजोट्रॉप किसके है? वाटर के साथ किसी और केमिकल का मिक्सचर है। लेकिन बच्चों ये डेफिनेट कंपोजिशन होता है, अगर एक कंपोजिशन चेंज हो गया तब वो एजोट्रॉप्स नहीं रहेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं मिनिमम बॉइलिंग एजोट्रॉप्स की। आपने लिया इथेनॉल एंड वाटर, ठीक। जो हमारे पास इथेनॉल है उसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो होता है 351.3, 351.3 केल्विन, और जो वाटर है उसका बॉइलिंग पॉइंट होता है 373, है ना। जब आप इन दोनों को इस कंपोजिशन में मिक्स करोगे तो हमें क्या मिलेगा? एजोट्रॉप मिलेगा। तो वो जो एजोट्रॉप बना है उसका बॉइलिंग पॉइंट होगा 351.15 केल्विन। देखिए, तो बोलने का मतलब है कि ये इंडिविजुअल कंपोनेंट से कम बॉइलिंग पॉइंट दिखा रहा है, अभी जैसे मैंने डिस्कस किया था, है ना, इसीलिए इसको मिनिमम बॉइलिंग एजोट्रॉप्स बोलेंगे। अगर मैं मैक्सिमम बॉइलिंग एजोट्रॉप की बात करूं, यहां पर डिस्कस करते हैं, है ना। चलो पेन भी चेंज कर लेता हूं मैं, ये वाली पेन ले लेते हैं। अब देखो मैं नाइट्रिक एसिड और वाटर की बात करता हूं, तो ये हमारे पास नाइट्रिक एसिड है और ये हमारे पास वाटर है। वाटर का बॉइलिंग पॉइंट 373 केल्विन और नाइट्रिक एसिड का अगर मैं बॉइलिंग पॉइंट देखूं 359 केल्विन है ना। ये दोनों का मैंने बॉइलिंग पॉइंट लिख दिया। अब दोनों को आप इस कंपोजिशन में मिक्स करो 68 एंड 32, तो ये एजोट्रॉप मिक्सचर बना लेंगे। तो जो इनका मिक्सचर बनेगा उसका जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो होता है 393.5 केल्विन। ये देखिए, तो हो गया ना दोनों से ज्यादा। तो बॉइलिंग पॉइंट का इस तरह से कंसेप्ट इसमें आता है। तो आपको एग्जाम्पल भी समझने हैं, कौन मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट है, कौन मैक्सिमम बॉइलिंग एजोट्रॉप्स है। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़े। तो चलिए बच्चों, नेक्स्ट हमारे पास है difference between maximum and minimum boiling azeotrope. वैसे आपने डिफरेंस पढ़ ही लिया, फिर भी एक बार थोड़ा सा क्विक रिवीजन कर लेते हैं। तो पॉजिटिव डेविएशन की अगर मैं बात करूं तो जो वेपर प्रेशर है पॉजिटिव डेविएशन वो ज्यादा होगा, है ना।
पार्शियल प्रेशर भी और वेपर प्रेशर भी ज्यादा होगा राउल्ट लॉ या आइडियल बिहेवियर से, जबकि यहां पर vapour pressure and partial pressure individual component का कम होगा राउल्ट लॉ के हिसाब से। ठीक है, यहां पर डेल्टा एच मिक्सिंग और डेल्टा वी मिक्सिंग जीरो नहीं होगी, वो कितनी होगी, पॉजिटिव होगी, यानी वॉल्यूम बढ़ेगा और हीट एब्जॉर्ब होगी। यहां पर वॉल्यूम कम होगा, नेगेटिव होगा डेल्टा वी मिक्सिंग और एच मिक्सिंग भी नेगेटिव होगी, यानी हीट रिलीज होने वाली है। ये हम बात करते हैं मिनिमम बॉइलिंग आइसोट्रॉप्स, ये मैक्सिमम बॉइलिंग आइसोट्रॉप्स हो गया और इसके एग्जांपल हो गए। ठीक है भाई, तो चलिए बच्चों नेक्स्ट हमारे पास है colligative property of dilute solution. Colligative property किसी डाइल्यूट सॉल्यूशन की वो प्रॉपर्टी होती है जो किसी सॉल्यूट के नंबर पर डिपेंड करती है, यानी सॉल्यूट की अमाउंट पर डिपेंड करती है, उसके नेचर पर डिपेंड नहीं करती है। और जो ये डाइल्यूट सॉल्यूशन है हमने कैसे बनाया, हमने एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को किसमें डाला, वोलेटाइल सॉल्वेंट। जो भी हमारे पास सॉल्यूशन निकल के आया that is called dilute solution, और उसकी जो प्रॉपर्टी होगी, कुछ प्रॉपर्टी होती है वो किस पर डिपेंड करता है, उसकी अमाउंट पर डिपेंड करती है, यानी कितना आपने मिलाया है ना कि क्या मिलाया है। और जो बच्चों नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट हमारे पास है, जैसे NaCl हो गया, यूरिया हो गया एंड ग्लूकोज हो गया। क्लियर। अब हमारे पास कौन कौन सी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज होती है, देखिए कुल मिला के चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है। पहली relative lowering of vapour pressure, दूसरी एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, तीसरी डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट और चौथी ऑस्मोटिक प्रेशर। वन, टू, थ्री और फोर, इन्हीं चारों के बारे में हमने पढ़ना है। मोस्टली इन पे न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं और न्यूमेरिकल भी इजी होती हैं। अगर आपको फॉर्मूला मालूम है तो वैल्यूज डायरेक्ट फॉर्मूला में पुटअप करनी है, आपका आंसर आ जाएगा। तो चलो वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं relative lowering of vapour pressure. देखिए बच्चों, जब वेपर प्रेशर कम होता है तो बॉइलिंग पॉइंट हमेशा बढ़ता है। तो बोलने का मतलब यह है कि जब आप किसी वोलेटाइल सॉल्वेंट में किसी नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को आप मिलाते हो तो जो भी सॉल्यूशन आपको मिलता है उस सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है उस प्योर सॉल्वेंट से। तो पहले सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट कुछ और होगा और जो आपने सॉल्यूशन बनाया उसका बॉइलिंग पॉइंट हमेशा ज्यादा होगा। तो वेपर प्रेशर इसका कम होगा, इसका वेपर प्रेशर ज्यादा होगा। क्लियर। अब देखो ये जो वेपर प्रेशर है वो किन चीजों पर डिपेंड करता है, ये हमें सीखना है। तो मान लीजिए हमारे पास ये प्योर सॉल्वेंट है जिसका कुछ ना कुछ वेपर प्रेशर है, और जब आपने इसमें कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिला दिया तो देखो वेपर प्रेशर इसका कम हो गया है, तो वेपर प्रेशर कम होने का मतलब बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया। तो सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट हमेशा प्योर सॉल्वेंट से ज्यादा होगा। Boiling point of solution always more than boiling point of pure solvent, ठीक है। और ये किसकी वजह से हुआ? जब हमने सॉल्यूट मिलाया। तो डेफिनेशन यही बोल रही है, when non volatile solute is dissolved in a solvent the vapour pressure of solution is lower than that of the pure solvent, which is known as lowering of vapour pressure. अभी तो बच्चों जो वेपर प्रेशर लो हुआ है वो किसके बराबर होगा? वो होगा मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट, है ना। और मोल फ्रैक्शन को हम किससे डिनोट करते हैं? एक्स से, यानी सल्यूट की अमाउंट पर डिपेंड करेगा। अब देखिए बच्चों, हम किस तरह से इस चीज को हम फॉर्मूले में पुटअप करते हैं। मान लीजिए हमारे पास जो प्योर सॉल्वेंट है उसका वेपर प्रेशर है पी नॉट वन और जो सॉल्यूशन है उसका वेपर प्रेशर है पी वन, ठीक है। तो इन दोनों का डिफरेंस कितना होगा? P one minus P naught one, ये तो हुआ, इसको हम डेल्टा पी भी लिख सकते हैं, क्लियर। तो अब इसको फॉर्मूला हमें कैसे बनाना, देखो P naught one minus P one by P naught one, इसको हम कैसे लिख सकते हैं? P naught one minus P one का जो डिफरेंस होगा that is called delta P, और delta P by P naught one. अब देखिए बच्चों, जैसे मैंने आपको बोला था कि ये जो relative lowering of vapour pressure है किसके बराबर होता है? The mole fraction of solute. तो मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट को ऐसे लिख सकते हैं, number of mole of solute by total mole, ठीक है। तो अब देखिए जो हमारे पास पी नॉट वन है वो किसका वेपर प्रेशर है? प्योर सॉल्वेंट का। जो पी वन है वो किसका वेपर प्रेशर है? सॉल्यूशन का। जो एन टू है वो क्या है? Number of mole of solute, और एन वन क्या है? Number of mole of solvent, ठीक है। अब देखिए यहां पर जब हम डाइल्यूट सॉल्यूशन की बात करें तो सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन सॉल्यूट से कई गुना ज्यादा होते हैं, तो हम यहां पर जो है N1 plus N2 की जगह क्या लिख सकते हैं? ओनली N1। तो जो इक्वेशन हमारी हो जाएगी वो कैसे हो जाएगी, देखो ये लिखा N2 by N1, ये तो हुआ। तो जो relative lowering of vapour pressure है वो किसके बराबर होता है? Mole of solute by number of mole of solvent, ठीक है। अब देखो यहां जो हमारे पास नंबर ऑफ मोल है उसको हम N equal to weight by molecular weight ऐसे कर सकते हैं। तो N2 है तो हो जाएगा W2 by M2 और जो N1 है वो हो जाएगा M1 by W1। तो यहां पर W2 and W1 क्या है? Mass of solvent and solute, है ना, और M1 क्या है? Molecular mass of solvent and solute. अगर आपको मॉलिक्यूलर मास पता है और वो कितने ग्राम डिसॉल्व हो रहा है सल्यूट, तो आप आसानी से relative lowering of vapour pressure निकाल सकते हो, क्लियर। अब बात करते हैं दूसरा, elevation in the boiling point. देखिए अभी हमने डिस्कस किया था कि जब हम किसी नॉन वोलेटाइल सल्यूट को वोलेटाइल सॉल्वेंट में मिलाते हैं तो वेपर प्रेशर कम हो जाता है, तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। तो उस बॉइलिंग पॉइंट बढ़ने को हम बोलते हैं एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। ठीक है, तो ये डायग्राम मैंने पहले डिस्कस किया था, वेपर प्रेशर कम हो गया देखो, है ना, तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया। तो आप एक एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, जो घर में नमक है उसको आप या वाटर में मिला दो, फिर उसको कुक करो, तो आपको पता चल जाएगा कि वाटर को बॉइलिंग होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसका मतलब उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया है। ठीक है, और ये किसकी वजह से हुआ, जब हमने उसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड किया, जैसे टेबल सॉल्ट। तो डेफिनेशन के हिसाब से देखा जाए तो boiling point of solution containing non volatile solute is always higher than the boiling point of pure solvent. This property is called elevation in boiling point. Clear? अब देखिए बच्चों, ये ग्राफ है जो वेपर प्रेशर और टेम्परेचर के बीच हमने खींचा है। तो यहां पर देखो दो चीजें हैं, सॉल्वेंट एंड सॉल्यूशन। इस टेम्परेचर पर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर इतना है, तो टेम्परेचर हमने बढ़ा दिया तो अगेन सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर भी सेम रहने वाला है, लेकिन टेम्परेचर डिफरेंस आ गया है ना, यानी उसी वेपर प्रेशर को पाने के लिए हमें टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, इसका मतलब बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया है। ठीक, तो जो ये टेम्परेचर डिफरेंस है, इसी टेम्परेचर डिफरेंस को हम बोलेंगे elevation in the boiling point. ठीक है, तो अब देखो बच्चों, ये डायग्राम आपके सामने है। The difference in the boiling point of solution, है ना, जो हमने सोल्यूशन बनाया है और प्योर सॉल्वेंट, उन दोनों के बीच बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस आता है इसके और इस पॉइंट के बीच, that is called elevation in the boiling point. ठीक, तो ये इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं delta TB, difference in the boiling point, equal to TB minus T naught B. तो जो टीबी है वो क्या है, सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट, और जो टी नॉट बी है वो प्योर सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट। तो बच्चों ये हमेशा कम होगा, ये ज्यादा होगा, तो जो भी डिफरेंस आएगा हम उसको एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट बोलेंगे। ठीक, अब देखिए बच्चों, एक्सपेरिमेंट ये बोलते हैं जो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है वो किसके बराबर होता है, वो होता है मोलैलिटी ऑफ सल्यूट। मोलैलिटी यानी मोलल कंसंट्रेशन ऑफ सल्यूट, कि कितना ग्राम आपने सल्यूट डिसॉल्व किया, ये तो हुआ। ठीक, तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं, delta TB directly proportional to the small M, यानी मोलैलिटी। तो अब देखिए बच्चों, आप ये प्रोपोर्शनल हटा दो और उसमें इक्वल टू लगा दो, तो हमारे पास एक नया कांस्टेंट आ जाता है delta TB equal to K B into M, और के बी का मतलब होता है मोलल एलिवेशन कांस्टेंट या इबुलोस्कोपिक कांस्टेंट। क्लियर? तो अब देखिए बच्चों, तो मोलैलिटी इक्वल टू एम, तो अभी बोला था एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है वो किसके बराबर होता है, मोलैलिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक, और इसको हमने अभी ऐसा लिखा था। अब जो मोलैलिटी है उसको हम कैसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं। मोलैलिटी यानी आपके पास जो सल्यूट है वो कितना ग्राम है, यानी डब्ल्यू टू, सल्यूट है उसका मॉलिक्यूलर वेट कितना यानी एम टू, और W1 यानी सॉल्वेंट का वेट इन ग्राम, और ऊपर आपने थाउजेंड लिख ही दिया है ना। तो ये सब चीजें लिखी है हमने। तो W1 क्या है, mass of solvent in gram, W2 क्या है, मास ऑफ सॉल्यूट इन ग्राम, और M2 क्या है, मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट। ये तो हुआ, ठीक। तो आप m की जगह ये पूरी इक्वेशन लिख दो और उसको Kb से मल्टीप्लाई कर दो, तो Kb equal to molality of solute, ठीक है। तो एक नई इक्वेशन आपके सामने आ गई है ये वाली। तो अगर आपको ये सारी चीजें मालूम हो तो आप आसानी से एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट निकाल सकते हैं। क्लियर हो गया, ठीक। अब देखो बच्चों, यहां पर हम सॉल्यूट का मॉलिक्यूलर मास भी निकाल सकते हैं अगर आपको एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट की वैल्यू मालूम हो। तो ये इक्वेशन डायरेक्ट मैंने लिखी है, M2 equal to K B into W two into thousand by W one into delta T B. तो मॉलिक्यूलर मास भी यहां से पता लग सकता है। क्लियर हो गया। तो इससे जितने भी न्यूमेरिकल आते हैं डायरेक्ट इसमें आपको वैल्यूज पुटअप करनी होती है और आंसर मालूम करना होता है, बात खत्म। चलिए, तो तीसरी प्रॉपर्टी हमारे पास है डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। जब आप एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को वोलेटाइल सॉल्वेंट में डिसॉल्व करते हो तो जो सॉल्यूशन होगा उसका फ्रीजिंग पॉइंट कम हो जाएगा, किससे, उस प्योर सॉल्वेंट के फ्रीजिंग पॉइंट से, और इसी को हम बोलेंगे डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, है ना। तो ये डेफिनेशन मैंने यही लिखे है और यही बता रहा है कि डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है। क्लियर। तो चलिए बच्चों, एक ग्राफ से इसको और समझने की कोशिश करते हैं। ये हमारे पास एक ग्राफ है, ठीक। अब देखिए, ये हमने सॉल्वेंट लिया है और सॉल्वेंट का फ्रीजिंग पॉइंट ये रहा, जिसको हम टी नॉट एफ से डिनोट करते हैं। ये प्योर सॉल्वेंट का फ्रीजिंग पॉइंट है। जब आप इसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिलाते हो तो ये सॉल्यूशन बन जाता है और अब ये कम टेम्परेचर पर फ्रीज होगा, तो उसको हम टी एफ से डिनोट करेंगे, है ना। तो फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो गया, कम हो गया। अब वो और कम टेम्परेचर लेगा जमने के लिए। क्लियर हो गया। तो ये जो डिफरेंस आता है इसको हम बोलेंगे फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन, और इसको हम डेल्टा टी एफ से भी डिनोट करते हैं। तो अब हमारे पास इक्वेशन क्या बनी, तो delta T F equal to T naught F minus T F. तो जो टी नॉट एफ है वो क्या है, उस प्योर सॉल्वेंट का फ्रीजिंग पॉइंट, ठीक है, और जो टी एफ है वो सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट है, जैसा हमने पहले वाली इक्वेशन में किया था। अब देखिए, जो हमारे पास डेल्टा टी एफ है वो किसके बराबर होता है, मोलैलिटी ऑफ सॉल्यूट, कितना ग्राम आपने सॉल्यूट डिसॉल्व किया है। और जब आप इसको आगे सॉल्व करोगे तो delta T F equal to K F into M आता है, ठीक। जो के एफ है वो क्या है, मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट और क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, इसको हम बोलते हैं के एफ। क्लियर। तो अब आगे इक्वेशन कैसे लिखेंगे, वही कहानी हो जाएगी। तो delta T F directly proportional to the मोलैलिटी। और आपने आगे लिखा तो delta T F equal to K F into M. अब जो हमने एम है मोलैलिटी उसको ये तरह ऐसा लिख लो, तो मोलैलिटी का फॉर्मूला ये होता है, ठीक है, डब्ल्यू बी यानी weight of solute, M B यानी मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सल्यूट, और डब्ल्यू ए क्या है, वेट ऑफ सॉल्वेंट। को हम डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकते हैं, delta T F equal to K F into W two into thousand by W one into M two. और ये सारी चीजें मैंने लिखी है कि किसका मतलब क्या होता है, ठीक है। अब यहां से आप मॉलिक्यूलर मास भी निकाल सकते हो, तो M two equal to K F into W two into thousand by W one into delta T F, बस जैसे पिछले वाले इक्वेशन में हमने किया था। चले अब बात करते हैं बच्चों ऑस्मोसिस एंड ऑस्मोटिक प्रेशर। तो ऑस्मोटिक प्रेशर को समझने के लिए पहले आपको एक प्रोसेस को समझना पड़ेगा जिसका नाम है ऑस्मोसिस। क्लियर? अब देखो एक डायग्राम आपकी स्क्रीन के सामने है और इसमें हम पहले ऑस्मोसिस को समझेंगे। तो आपने एक बीकर में दो सॉल्यूशन रखे हैं, इस तरफ आपने एक कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन है और इस तरफ क्या है बच्चों, डाइल्यूट सॉल्यूशन है। तो जहां डाइल्यूट सॉल्यूशन है वहां वाटर की कंसंट्रेशन ज्यादा है, जहां कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन है वहां वाटर की कंसंट्रेशन कम है। तो यहां वाटर कम है, यहां वाटर ज्यादा है। तो जहां कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन है उसमें जो है सल्यूट पार्टिकल हमने इस तरह से ये ब्लैक स्पॉट से डिनोट किए हैं, ठीक। सल्यूट यानी सॉल्ट मॉलिक्यूल, जो भी आपने इसमें नॉन वोलेटाइल सल्यूट ऐड किया हो। अब देखिए बच्चों, जो ऑस्मोसिस की प्रोसेस है वो ये बोलती है कि जब आप दो डिफरेंट कंसंट्रेशन के सॉल्यूशन को एक semi permeable membrane, this is semi permeable membrane, तो जब आप दो डिफरेंट कंसंट्रेशन के सॉल्यूशन को एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से सेपरेट करते हो तो जो मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट है वो हमेशा लेस कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन वाले सॉल्यूशन की तरफ होता है। तो बच्चों एक चीज आपको ध्यान रखना, जो सल्यूट पार्टिकल है वो तो कभी इधर आ नहीं सकते क्योंकि यहां पर सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है। सेमी परमेबल मेम्ब्रेन केवल सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल को अलाउ करती है, सल्यूट के मॉलिक्यूल को अलाउ नहीं करती है। क्लियर? तो अब जो सॉल्वेंट है वो ज्यादा कहां है, जिधर कंसंट्रेशन कम है। जिधर कंसंट्रेशन ज्यादा है उधर सॉल्वेंट कम है। तो हमेशा सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल यानी वाटर के मॉलिक्यूल कम कंसंट्रेशन वाले सॉल्यूशन से ज्यादा कंसंट्रेशन वाले सॉल्यूशन की तरफ जाएंगे। क्लियर हो गया? तो इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं ऑस्मोसिस। तो बच्चों क्या होगा, बात एक तरफ लेवल ज्यादा हो जाएगा, दूसरी तरफ लेवल कम हो जाएगा, और ये मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट तब तक रहेगा जब तक कि दोनों साइड कंसंट्रेशन इक्वल नहीं हो जाती। क्लियर? तो इसी को हम बोलते हैं ऑस्मोसिस।
तो ऑस्मोसिस का मतलब यही हुआ, the movement of solvent molecule from less concentrated solution to more concentrated solution through semi permeable membrane is called as osmosis. अब बात करते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर। तो बच्चों दो डायग्राम आपकी स्क्रीन के सामने, पहले ए डायग्राम की बात करते हैं। तो यहां पर जो है ऑस्मोसिस की प्रोसेस हो रही है, यहां पर डाइल्यूट सोल्यूशन है, इधर कॉन्सेंट्रेटेड सोल्यूशन है, ये सेमी परमेबल है। तो जो हमारे पास सॉल्वेंट है वो डाइल्यूट सॉल्यूशन से कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन की तरफ जाएगा और जब तब तक जाता रहेगा जब तक कि कॉन्सेंट्रेशन इक्वल नहीं हो जाती है। तो जो कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन है उसका लेवल थोड़ा सा बढ़ जाएगा। क्लियर? तो इसी को हमने क्या बोला था, ऑस्मोसिस बोला था। अब देखिए बच्चों, अगर आप इस इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड जिधर कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन था उधर आप प्रेशर लगाएं, और कितना प्रेशर लगाएं जो इन डाइल्यूट सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल को इधर आने से रोक दे। अभी हो क्या रहा था कि डाइल्यूट सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल इधर आ रहे थे, वाटर के मॉलिक्यूल इधर आ रहे थे, है ना। तो बोलने का मतलब है इस तरफ प्रेशर लग रहा था। तो आप इस सॉल्यूशन पर इतना प्रेशर लगाओ कि सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल लेफ्ट हैंड साइड आना बंद हो जाए, यानी रुक जाए। इस प्रेशर को हम बोलेंगे ऑस्मोटिक प्रेशर, यानी वो प्रेशर जो ऑस्मोसिस को रोक देता है, that is called osmotic pressure. तो देखिए क्या डेफिनेशन होगी, the minimum pressure which must be applied on the solution side, जहां हायर कॉन्सेंट्रेशन आपने रखी है, in order to prevent osmosis is called osmotic pressure. तो अब बच्चों बात करते हैं कि ऑस्मोटिक प्रेशर किन चीजों पे डिपेंड करता है। तो जैसा हमने बोला था कि ऑस्मोटिक प्रेशर एक तरह की कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, है ना, जो सॉल्यूट के नंबर ऑफ पार्टिकल पर डिपेंड करेगा, न कि उसके नेचर पर डिपेंड करेगा। ठीक, अब ऐसा देखा गया है कि जो ऑस्मोटिक प्रेशर है वो किसके बराबर होता है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोलैरिटी, मोलैरिटी ऑफ सॉल्यूशन। तो बच्चों अब हम इक्वेशन देखेंगे किस तरह से ऑस्मोटिक प्रेशर को मेजर कर सकते हैं। तो कांस्टेंट टेम्परेचर पर जो ऑस्मोटिक प्रेशर है उसको हम पाई से डिनोट करते हैं और ये किसके बराबर होता है, directly proportional to the molar concentration of solution. तो pi directly proportional to C यानी मोलर कॉन्सेंट्रेशन, और pi directly proportional to T यानी टेम्परेचर। तो अगर मैं यहां पर पाई इक्वल टू लिखूं तो सी आर और टी के बराबर होता है। तो आर क्या हमारे पास एक कांस्टेंट आ गया, हमने प्रोपोर्शनल को हटा के इक्वल टू लिख दिया तो हमें कांस्टेंट लिखना पड़ेगा, that is called gas constant, है ना, गैस कांस्टेंट। ठीक, तो अब नई इक्वेशन हमारे पास निकल के आई pi equal to C R T, जहां पर पाई का मतलब ऑस्मोटिक प्रेशर, सी का मतलब कॉन्सेंट्रेशन, आर का मतलब गैस कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू इतनी होती है 0.0821 लीटर एटम पर केल्विन पर मोल। ठीक है, अगर आगे इस इक्वेशन को आप और एक्सटेंड करोगे तो सी की वैल्यू होती है एन बाई वी, यानी मोलरिटी का मतलब होता है number of mole by volume of solution in litre. ठीक, तो आगे इक्वेशन कैसे दिखेगी आपको, pi equal to N by V R T. तो चलो अब हमने pi equal to C R T लिखा है, ठीक है, तो अब इसको और आगे करते हैं तो pi equal to N by V R T और थाउजेंड, वी मतलब यहां पर जो सोल्यूशन का वॉल्यूम है वो एम एल में है। ठीक है, अब देखो बच्चों जो N2 है, N2 का मतलब होता है number of mole of solute. ठीक है, अच्छा number of mole of solute को हम आगे वेट बाय मॉलिक्यूलर वेट के फॉर्म में लिखते हैं। तो इक्वेशन आप कैसे बनेगी देखो, W2 by M2, W2 क्या है वेट ऑफ सब्सटेंस यानी नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, और M2 क्या है molecular weight of non volatile solute. R और T और थाउजेंड पहले से है, V क्या है सॉल्यूशन का वॉल्यूम इन ml में। तो इस तरह से हम ऑस्मोटिक प्रेशर निकाल सकते हैं आपको अगर ये सब चीजें मालूम हो। तो बच्चों आर और टी तो कांस्टेंट होता है, ठीक है, बस आपको क्या चाहिए, वो जो पर्टिकुलर सॉल्यूट है उसका मॉलिक्यूलर मास चाहिए और उसका वेट चाहिए, बस। ठीक, तो यहां से आप मॉलिक्यूलर मास भी निकाल सकते हो, तो मॉलिक्यूलर मास के लिए ये फॉर्मूला आप लगाओगे। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं isotonic, hypertonic and hypotonic solution. तो बस समझने की चीजें हैं, ये कैसा है देखो बच्चों, है ना। तो यहां पर तीन डायग्राम आपके सामने दिख रहे हैं और तीनों डायग्राम में तीनों चीजों को मैं एक्सप्लेन करूंगा। This is hypotonic, isotonic and hypertonic. ठीक, तो ये जो बच्चों आपको ये दिख रहे हैं ना, ये वाले, this is semi permeable membrane है ना, ये सब में सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है और दोनों तरफ सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन आपको दिख रही होगी, है ना। एक तरफ ये सॉल्यूशन है, दूसरी तरफ ये सॉल्यूशन है। क्लियर? तो सबसे पहले आ जाओ नंबर ए पर, यानी हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। तो ये आपने कोई सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से दोनों सॉल्यूशन को सेपरेट किया। देखो ये जो अंदर का सॉल्यूशन है, इनसाइड है ना, चलो इसको मैं बोल देता हूं इनसाइड और ये आउटसाइड। ठीक, अब देखिए बच्चों इनसाइड जो है, ये जो सॉल्यूट पार्टिकल है ये आपको ज्यादा दिख रहे हैं और आउटसाइड केवल एक ही सॉल्यूट पार्टिकल है। इसका मतलब यहां की कंसंट्रेशन कम है और यहां की कंसंट्रेशन ज्यादा है, ये तो हुआ। तो अगर किसी सेल के, इसको आप एक सेल मान लो, यानी किसी सॉल्यूशन के बाहर अगर कॉन्सेंट्रेशन कम होती है तो that is called hypotonic solution, है ना। और हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में क्या होगा बच्चों, जो सॉल्वेंट है वो बाहर से अंदर की तरफ आएगा, क्योंकि बाहर सॉल्वेंट ज्यादा है, कॉन्सेंट्रेशन कम का मतलब सॉल्वेंट ज्यादा, अंदर कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है इसका मतलब सॉल्वेंट कम है, तो बाहर से सॉल्वेंट अंदर की तरफ आएगा अगर आप हाइपोटोनिक सॉल्यूशन लेते हैं तो, है ना। आइसोटोनिक का मतलब होता है बाहर और अंदर दोनों सॉल्यूशन इक्वल कंसंट्रेशन में है, तो जो सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल है वो अंदर और बाहर दोनों डायरेक्शन में इक्वल प्रेशर से जाएंगे, तो इसका मतलब सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल ना तो बाहर आएंगे ना तो अंदर जाएंगे, ये तो हुआ, क्लियर हो गया। तो that is called isotonic solution. अब देखो हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में उल्टा होता है, अंदर की कंसंट्रेशन कम हो गई है और बाहर की कंसंट्रेशन बढ़ गई है, ये कंसंट्रेशन बढ़ गई है, तो अब क्या होगा बच्चों, अंदर की कंसंट्रेशन कम है इसका मतलब अंदर सॉल्वेंट ज्यादा है, बाहर की कंसंट्रेशन कम है इसका मतलब बाहर सॉल्वेंट कम है। तो अब क्या होगा, जो सॉल्वेंट के पार्टिकल होंगे वो अंदर से बाहर की तरफ जाएंगे, ठीक है। तो इसी को हम बोलेंगे हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। तो इसको इस तरह समझो कि मान लीजिए हमारी बॉडी की सेल है और हमने अपनी बॉडी की सेल को जो है ऐसे सॉल्यूशन में रखा है जो बाहर के कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, तो इसका मतलब वो हाइपरटोनिक है। अगर ऐसे सॉल्यूशन में रखा है जिसकी कॉन्सेंट्रेशन सेल की कॉन्सेंट्रेशन के बराबर है तो वो आइसोटोनिक हुआ, और ऐसा सॉल्यूशन जिसकी कॉन्सेंट्रेशन बाहर कम है तो that is called hypotonic solution. तो एक चीज को आप फिक्स करो, बाकी एक चीज को आप कम और ज्यादा करते जाओ। क्लियर हो गया। अब इसमें एक क्वेश्चन आता है कि जो हमारी सेल है वो किस तरह से वाटर के बैलेंस को कंट्रोल करती है। तो ये डायग्राम आपकी स्क्रीन के सामने है, यहां पर हम तीनों सॉल्यूशन को समझेंगे, हाइपोटोनिक, आइसोटोनिक एंड हाइपरटोनिक। तो समझो ये हमारी बॉडी की सेल है, जो हमारा बॉडी फ्लूइड है उसमें बहुत सारे आयंस होते हैं, तो जो बॉडी फ्लूइड है उसकी एक कोई ना कोई एक कॉन्सेंट्रेशन होगी, तो हमारी जितनी भी सेल्स होती हैं वो बॉडी फ्लूइड में रहती है। तो बच्चों जो सेल का अंदर का कॉन्सेंट्रेशन है और जो बॉडी फ्लूइड का कॉन्सेंट्रेशन है वो दोनों इक्वल होते हैं। तो जो हमारी सेल है वो हमेशा इंटैक्ट रहती है, कभी भी डैमेज नहीं होती, क्योंकि दोनों साइड कॉन्सेंट्रेशन बराबर है, ठीक। तो ऐसा माना गया है कि जो हमारी बॉडी फ्लूइड है उसकी जो कॉन्सेंट्रेशन होती है वो किसके बराबर होता है, 0.09% weight by volume sodium chloride solution है, NaCl solution. तो बच्चों ये जो NaCl solution का इतना परसेंट, उसका ऑस्मोटिक प्रेशर बॉडी फ्लूइड के ऑस्मोटिक प्रेशर के बराबर होता है, ठीक है। तो इसीलिए जब हम इंजेक्शन देते हैं तो जो ड्रग्स होती है वो 0.9% सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन में बनाई जाती है ताकि बॉडी का जो ऑस्मोटिक प्रेशर है वो मेंटेन रहे। ठीक है, क्लियर। तो बोलने का मतलब है कि अगर हमारी जो सेल है, जो हमारी सेल है वो ऐसे इन्वायरमेंट में रखी जाती है या ऐसे सॉल्यूशन में रखी जाती है जिस सॉल्यूशन को हमने कैसे बनाया है, 0.9% NaCl से बनाया है। जो सेल के अंदर की कॉन्सेंट्रेशन है और जो बाहर का सॉल्यूशन है उसकी कॉन्सेंट्रेशन इक्वल है, तो जो सॉल्वेंट है वो इक्वली बाहर और अंदर जाएंगे, तो जो सेल है वो एकदम परफेक्ट रहेगी, इंटैक्ट रहेगी, उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा। That is called isotonic solution, है ना। तो चलिए बच्चों अब बात करते हैं हाइपोटोनिक सॉल्यूशन को। अगर आपने सेल को ऐसे सॉल्यूशन में रखा है जिसकी कॉन्सेंट्रेशन कम है और सेल के अंदर की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, ठीक, तो इस टाइप के सॉल्यूशन को हम बोलेंगे हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। तो इसका मतलब जो आपने सॉल्यूशन लिया है उसकी कॉन्सेंट्रेशन कम है किससे, 0.9% NaCl से, ये तो हुआ, ठीक है। तो बच्चों क्या होगा, बाहर सॉल्वेंट ज्यादा है तो बाहर का सॉल्वेंट अंदर यानी वाटर अंदर की तरफ आएगा सेल की तरफ, तो सेल में वाटर की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएगी, तो सेल क्या हो जाएगी बच्चों, स्वेल हो जाएगी, ठीक है। और जब सेल स्वेल हो जाएगी तो उसके बर्स्ट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, वो बर्स्ट हो सकती है। क्लियर। अब बात करते हैं हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। आपने सेल को जो है ऐसे सॉल्यूशन में रखा है जिसकी कॉन्सेंट्रेशन सेल की कॉन्सेंट्रेशन से ज्यादा है, बाहर कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा, सेल की कॉन्सेंट्रेशन कम, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे पास सॉल्यूशन है उसकी कॉन्सेंट्रेशन 0.9% NaCl से ज्यादा है, ठीक है। तो अब क्या होगा, सेल के अंदर का जो वाटर होगा वो बाहर निकलना शुरू हो जाएगा, क्लियर। तो सेल क्या हो जाएगी, श्रिंक हो जाएगी। तो ये हमारे पास water balance by the cell होता है, यानी सेल वाटर को किस तरह से बैलेंस करती है, ये पूरा एग्जाम्पल। चलिए बच्चों नेक्स्ट हमारे पास है रिवर्स ऑस्मोसिस, यानी ऑस्मोसिस का उल्टा। जैसे हमने अभी पढ़ा था कि जो हमारे पास ऑस्मोटिक प्रेशर होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर का मतलब होता है कि सॉल्वेंट को कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन में आने से रोकने के लिए जो प्रेशर हम अप्लाई करते हैं that is called osmotic pressure, है ना। लेकिन बच्चों अगर हम प्रेशर को ज्यादा कर दें, उस कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन की तरफ अगर प्रेशर ज्यादा कर दें तो अब उल्टा हो जाएगा।
इस कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन में जो भी सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल होंगे यानी वाटर के मॉलिक्यूल होंगे, अब वो इस डाइल्यूट सॉल्यूशन की तरफ जाना स्टार्ट हो जाएंगे अगर हमने प्रेशर ऑस्मोटिक प्रेशर से ज्यादा किया तो, है ना। तो इस टाइप की प्रोसेस को हम बोलेंगे reverse osmosis. If the pressure higher than the osmotic pressure is applied on the solution, concentrated solution, the solvent molecule will flow from the solution into the pure solvent through semi-permeable membrane, that is called reverse osmosis. और रिवर्स ऑस्मोसिस का सबसे अच्छा फायदा है डीसलाइनेशन ऑफ वाटर। जो हमारा सी वाटर होता है उससे अगर हमें प्योर वाटर बनाना है तो हम इस प्रोसेस को, रिवर्स ऑस्मोसिस को यूज करते हैं। तो चलिए बच्चों, लास्ट टॉपिक हमारे पास है एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास। सपोज मान लीजिए हमारे पास दो टाइप के सॉलिड हैं, एक KCl और दूसरा है ग्लूकोज। जब हम KCl को वोलेटाइल सॉल्वेंट में डिसॉल्व करते हैं तो K प्लस और Cl माइनस आयन बनता है, जबकि ग्लूकोज को डिसॉल्व करते हैं तो ग्लूकोज आयोनाइज नहीं होता है, एज सच रहता है। तो हम ये बोल सकते हैं कि अगर एक मोल ग्लूकोज या एक मोल नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट जब किसी वोलेटाइल सॉल्वेंट में डिसॉल्व होता है तो वो डिसॉल्व होने के बाद एक मोल ही रहता है, तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में कोई चेंज नहीं आता है। लेकिन अगर मैं KCl की बात करूं तो KCl का एक मोल जब वोलेटाइल सॉल्वेंट में डिसॉल्व होता है तो वो दो पार्टिकल में टूट जाता है। तो एक मोल हमारे पास पोटेशियम आयन हुआ और एक मोल हमारे पास क्लोराइड आयन हुआ। तो हमने जो है एक पार्टिकल को डिसॉल्व किया था, लेकिन हमारे पास दो पार्टिकल आ चुके हैं। तो अब जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है उसमें चेंजेस आ जाएगा। और किसी भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी से अगर हम मॉलिक्यूलर मास निकालना चाह रहे हैं तो जो मॉलिक्यूलर मास है उसमें भी डिफरेंस आता है। तो बच्चों इसी तरह की प्रॉब्लम को हम बोलते हैं एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास। ठीक है, तो अब आगे समझते हैं इसको। तो बच्चों देखो, अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया था KCl का। अगर हम एक मोल KCl को डिसॉल्व करते हैं तो एक मोल K प्लस और एक मोल Cl माइनस आयन रिलीज होते हैं। तो यहां पर एक मोल पार्टिकल से दो मोल पार्टिकल जनरेट हो रहे हैं, तो नंबर ऑफ पार्टिकल बढ़ रहा है, यानी अमाउंट ऑफ सॉल्यूट बढ़ रही है। तो इस वजह से जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है उसमें भी चेंजेस आना स्वाभाविक है। तो इसको हम बोलते हैं बच्चों डिसोसिएशन। जब मॉलिक्यूल डिसोसिएट होता है अपने आयन में तो जो एक्सपेरिमेंटली मॉलिक्यूलर मास है वो हमेशा कम होता है ट्रू वैल्यू से। क्लियर? तो इसी तरह के मॉलिक्यूलर मास को हम बोलते हैं एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास।
दूसरे टाइप की प्रॉब्लम कब आती है, देखिए जब कोई मॉलिक्यूल जैसे इथेनोइक एसिड को अगर हम बेंजीन में डालें तो ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से एसोसिएट हो जाता है, यानी दो मॉलिक्यूल का एक मॉलिक्यूल बन जाता है, है ना, डाइमर बना लेता है। तो नंबर ऑफ पार्टिकल कम हो गए हैं, तो जो ट्रू वैल्यू है और जो एक्सपेरिमेंट वैल्यू है उसमें भी डिफरेंस आ जाएगा, है ना। तो बच्चों देखो, जब हम मॉलिक्यूलर मास का कैलकुलेशन करते हैं किसके आधार पर, इस कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के बेसिस पर। तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में अगर चेंजेस आता है तो मॉलिक्यूलर मास में भी चेंजेस आ जाएगा। तो इस मॉलिक्यूलर मास में जो चेंजेस होता है that is called abnormal molecular mass. तो दो ही कंडीशन हो सकती है, या तो मॉलिक्यूल डिसोसिएट हो या तो मॉलिक्यूल एसोसिएट हो। क्लियर? अब देखिए बच्चों, इस प्रॉब्लम को दूर कैसे करते हैं। हमें यह मालूम चलना चाहिए कि जो मॉलिक्यूल है वो कितना डिग्री डिसोसिएट हुआ है और कितना डिग्री एसोसिएट हुआ है। अगर हम उसका एक्सटेंट ऑफ डिसोसिएशन और एक्सटेंट ऑफ एसोसिएशन पता कर लें तो जो मॉलिक्यूलर मास में डिस्टर्बेंस हो रहा है आसानी से किया जा सकता है। ठीक, और इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए एक फैक्टर हम कॉइन करते हैं, that is called van't Hoff factor. Van't Hoff factor को हम आई से डिनोट करते हैं, स्मॉल आई। अब देखिए किस तरह से हम वांट ऑफ फैक्टर को कैलकुलेट करेंगे, तो I equal to normal यानी calculated molecular mass by abnormal molecular mass, जो हमने ऑब्जर्व किया है और जो हमारे ऊपर ट्रू वैल्यू आई है, उन दोनों का रेशियो। और अगर मैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के हिसाब से देखूं तो जस्ट उल्टा हो जाएगा, है ना, क्योंकि मॉलिक्यूलर मास और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो observed value of colligative property by normal value of colligative property. तो चाहे आप मॉलिक्यूलर मास के बेसिस पे बात करें, चाहे आप कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के बेसिस पे बात करें, आई दोनों कंडीशन में आप कैलकुलेट कर सकते हैं। क्लियर? अगर कोई मॉलिक्यूल डिसोसिएट होता है, जैसे KCl, किसमें टूटेगा, K plus और Cl minus में, तो जो I की वैल्यू होगी वो हमेशा ज्यादा होगी एक से। तो यहां पर बच्चों जो I होता है वो 2 आता है। लेकिन अगर कोई सल्यूट एसोसिएट हो रहा है, डाइमर बना रहा है, तो जो वांट ऑफ फैक्टर है वो हमेशा एक से कम होता है, जैसे इथेनोइक एसिड के लिए ये डिसोसिएट होता है, है ना, यानी इसके दो मॉलिक्यूल आपस में जो है इस तरह से डाइमर बना देते हैं, है ना, ये। तो यहां पर बच्चों आई की वैल्यू 0.5 आ जाएगी, एक से कम, तो याद रखना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि अलग अलग सल्यूट के लिए आई की वैल्यू क्या होगी। अब देखिए हमने एक सल्यूट NaCl, फिर KCl, फिर MgSO4, फिर K2SO4, इस तरह से लिया है। तो बच्चों जब कोई सल्यूट 100% डिसोसिएट होता है तो जो I की वैल्यू है वो डिपेंड करती है number of ions produced. Clear? अब देखिए, तो अगर मैं NaCl की बात करूं तो अगर ये 100% डिसोसिएट होता है तो NaCl कितने आयन में टूटता है? दो आयन में टूटता है, एक Na positive एक Cl ion, इसलिए इसकी वैल्यू 2 हुई। KCl भी दो आयन में टूटता है, इसकी वैल्यू 2 हुई। MgSO4 भी दो आयन में टूटता है तो इसकी वैल्यू भी 2 हुई। K2SO4 दो K plus होंगे और एक SO4 minus minus होगा, टोटल आयन कितने बनेंगे? 3 बनेंगे, तो इसलिए I की वैल्यू 3 हो जाएगी। तो बोलने का मतलब है कि अगर कोई सॉल्यूट डिसोसिएट होता है तो I की वैल्यू उसके नंबर ऑफ आयन पे डिपेंड करती है। अगर मैं आपको बोलूं कि K4FeCN6 इसमें I के लिए वैल्यू कितनी होगी, तो यहां अगर ये डिसोसिएट होगा तो एक आयन बनेगा FeCN6, ठीक है, 4 माइनस, और कितने पोटेशियम बनेंगे? 4 पोटेशियम बनेंगे, तो 4 और 1 5, तो I की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 5। तो कोई भी सॉल्यूट आपको दे रखा हो, I की वैल्यू आपको कैसे पता करनी है, उसको आयोनाइज करना है, number of ion will represent the value of I। Clear? और देखिए बच्चों, अगर ये इनकम्प्लीट डिसोसिएट होता है तो I की वैल्यू में डिफरेंस आ जाएगा। तो क्लियर हो रहा है? तो जैसे जैसे डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बढ़ेगा तो I की वैल्यू भी बढ़ेगी। मोस्टली बच्चों कंप्लीट डिसोसिएशन के बारे में पूछा जाता है कि पर्टिकुलर आयन का जब कंप्लीट डिसोसिएशन होता है तो I की वैल्यू क्या होती है। तो बात खत्म हो गया, ठीक है। चले अब बात करते हैं हम जो भी हमारे पास कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है उनको वांट हॉफ फैक्टर के साथ कैसे रिलेट करना है, कि दोनों को किस तरह से हमें जोड़ना है। तो कुछ नहीं करना है, बस जो भी आपको फॉर्मूला मालूम है उसके साथ आई का मल्टीप्लिकेशन कर देना है, बात खत्म। Suppose relative lowering of vapour pressure हमने लिखा था कि relative lowering of vapour pressure equal to mole fraction of solute, तो उसके साथ हमने क्या मल्टीप्लाई किया, वांट हॉफ फैक्टर, बस। तो वांट हॉफ फैक्टर को फॉर्मूले में पुटअप कर देना है। अगर मैं एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट की बात करूं तो delta TB equal to KB into M था, तो आई के साथ उसको मल्टीप्लाई कर दो। डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट की बात करें तो delta F equal to I into K F into M, ठीक। और ऑस्मोटिक प्रेशर की बात करें तो pi equal to CRT तो था ही, बस आई को मल्टीप्लाई कर दो। तो इस तरह से बच्चों हम क्या करेंगे, वांट हॉफ फैक्टर को सारी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के साथ रिलेशन में लाएंगे। अब बात करते हैं डिग्री ऑफ डिसोसिएशन और दूसरी बात करेंगे डिग्री ऑफ एसोसिएशन। तो कितना डिसोसिएट हुआ है, कितना एसोसिएट हुआ है, ये हम कैसे निकालेंगे। देखो बच्चों, तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का मतलब क्या हुआ कि टोटल मॉलिक्यूल में से कितने मॉलिक्यूल डिसोसिएट हुए हैं, है ना, ये तो हुआ।
तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन को हम अल्फा से डिनोट करते हैं। तो हम क्या करेंगे, number of mole of dissociate, कितने डिसोसिएट हुए और टोटल नंबर ऑफ मोल कितने थे, that is called degree of dissociation. तो बच्चों अगर आपको अल्फा मालूम है और आई निकालना है तो इस फॉर्मूले से पता करेंगे, क्लियर। लेकिन अगर आपको अल्फा निकालना है और आई आपको दे रखा है तो alpha equal to I minus one N minus one, और जो एन है वो क्या है हमारे पास, number of mole of ion dissociate या एसोसिएट, और आई क्या है, वॉन्ट ऑफ फैक्टर, क्लियर। उसी तरह डिग्री ऑफ एसोसिएशन भी हम आसानी से निकाल सकते हैं। तो कितने मोल एसोसिएट हुए हैं और टोटल कितने मोल थे, तो number of mole of associate by total mole of molecule taken. तो यहां पर आई की वैल्यू कैसे निकालेंगे, इस फॉर्मूले से निकालेंगे, one minus alpha plus alpha by N by one. और अगर आपको आई दे रखा हो तो अल्फा कैसे निकालेंगे, one minus I N by N minus one, clear. तो बच्चों इस तरह से हम डिग्री ऑफ एसोसिएशन यानी अल्फा और आई को हम कैलकुलेट कर सकते हैं अगर दोनों में से कोई एक दे रखा हो। तो चलिए बच्चों, ये था हमारे पास Full Chapter Revision सॉल्यूशन। तो I hope आपने चैप्टर अच्छी तरह से देख लिया होगा। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले अगर आपको इस चैप्टर में कोई डाउट आता है तो आप मेरे telegram group पर मुझे उस डाउट को भेज सकते हैं और मैं उसको लाइव क्लास में सॉल्व कराऊंगा या पर्सनल मैसेज करके भी सॉल्व कर सकता हूं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक। अब इस चैप्टर के लिए आपको प्रैक्टिस करनी है तो Practice Sheet भी मैं इस चैप्टर की दे दूंगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। तीसरी चीज, अगर आप चाहते हैं कि आपको इसका Online Test देना है और बच्चों के साथ कंपटीशन करना है तो आप मुझे telegram group में मैसेज कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको एक मेल करूंगा जिस मेल में उस पर्टिकुलर टेस्ट का लिंक होगा, उस लिंक से आप टेस्ट दे सकते हैं। फायदा यह होगा कि आपको और बच्चों के साथ कंपटीशन करने का मौका मिलेगा। और अगर आप चाहते हैं कि इस चैप्टर को pdf की फॉर्म में लाया जाए क्विक रिवीजन के लिए, तो उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एक चैप्टर आपका अच्छी तरह से तभी कवर होगा जब आप सारी चीजें स्टेप वाइज फॉलो करोगे। कहीं कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सारी चीजों के लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। Thank you very much.